Hello friends, welcome to DC training Pratapgarh, Uttar Pradesh. दोस्तों, कोरोना नामक वैश्विक महामारी के कहर की वजह से पूरी की पूरी वैश्विक व्यवस्था दोस्तों किसी न किसी रूप में प्रभावित है। नॉर्मल कंडीशन नहीं है। बड़े बुजुर्ग और बच्चे सभी घरों में डरे सहमे दोस्तों अपनी ज़िंदगी को जी रहे हैं। एक आशा की दृष्टि से पूरे के पूरे वैश्विक जगत को देख रहे हैं कि वो दिन आए जब इस बंदिश से हम मुक्त हों, हम एक बार फिर बीमारी से मुक्त इस पूरी दुनिया को अपनी खूबसूरत आँखों से देख सकें। लेकिन दोस्तों, इस बीच सारी शैक्षिक व्यवस्था प्रभावित नहीं होने पाई। उसका कारण ये रहा कि स्कूल शिक्षा महानिदेशक ने नवाचार के माध्यम से शिक्षा की ज्योति को दोस्तों प्रज्वलित होने दिया और इस ज्योति को जलाने में सबसे अहम रोल शिक्षकों ने दोस्तों अदा किया। स्कूल शिक्षा महानिदेशक के दिशा निर्देश के अनुसार परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में जो भी शिक्षक भाई बहन पढ़ा रहे हैं, उन्होंने व्हाट्सएप ग्रुप बनाए। हर विद्यालय का अपना मिशन प्रेरणा का व्हाट्सएप ग्रुप है, ब्लॉक लेवल पे व्हाट्सएप ग्रुप है, जिला लेवल पे व्हाट्सएप ग्रुप है। सभी शिक्षक भाई बहन उस व्हाट्सएप ग्रुप से बच्चों को जोड़ करके, उनके अभिभावकों को जोड़ करके, ग्राम प्रधान, एएनएम और आंगनबाड़ी को जोड़ करके पूरे के पूरे समुदाय में एक शैक्षिक पहल कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं बताने की कि आपके नौनिहाल हमारे माध्यम से जुड़ करके शिक्षा तो ग्रहण कर ही सकते हैं। अगर आपके घरों में टीवी है तो आप दूरदर्शन पे प्रोग्राम देख सकते हैं। आप बिल्कुल नौ बजे से लेकर के एक बजे तक प्रोग्राम आप देख सकते हो। हर कक्षा का अपना प्रोग्राम है। उसके अलावा आप आकाशवाणी के माध्यम से भी बच्चों के लिए एजुकेशनल प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं, उससे भी बच्चों को आप जोड़ सकते हो। पूरी की पूरी मुहिम, पूरी की पूरी कोशिश इस बात के लिए है कि हमारे बच्चे शिक्षा से वंचित ना हों। तो दोस्तों, अब ये भी तैयार हो रहा है कि बच्चों का पढ़ाने का स्वरूप क्या होगा, कैसा स्वरूप। यही कि जब परिषदीय स्कूल खुल जाएंगे तो शिक्षक हमारे भाई बहन उन्हें कैसे शिक्षा दीक्षा देंगे, क्योंकि छः माह दोस्तों बीत गए हैं और बच्चे जो परंपरागत शिक्षण व्यवस्था रही है, काफ़ी कुछ बच्चे उससे विरक्त हो चुके हैं। तो आते हैं, देखते हैं कि शासन स्तर पे क्या तैयार हो रही रणनीति, आखिर बच्चों को कैसे आपको पढ़ाने हैं।
दोस्तों, बात करते हैं लखनऊ से यही कि परिषदीय विद्यालय खुलने पर शैक्षणिक गतिविधियाँ क्या होंगी, इसका खाका तैयार किया जा रहा है। किस तरह से बच्चों के मानसिक और शारीरिक विकास करने के साथ लॉकडाउन की वजह से उनकी पढ़ाई के नुकसान की भरपाई की जाएगी, इसको लेकर अधिकारी रणनीति बना रहे हैं। परिषदीय विद्यालयों का पहला पीरियड रेमेडियल क्लास का होगा, जिसमें बच्चों की पढ़ाई के नुकसान की भरपाई की जाएगी। वहीं लाइब्रेरी और खेलकूद पीरियड रखने पर भी रणनीति बनाई जा रही है। पहला पीरियड उपचारात्मक शिक्षा का होगा। परिषदीय स्कूलों में कक्षा एक से आठ तक के छात्र पढ़ते हैं। इन बच्चों के मानसिक और शारीरिक विकास पर विशेष ध्यान रखा जाएगा। स्कूल शिक्षा महानिदेशक श्री विजय किरण आनंद जी ने अधिकारियों के साथ बैठक में शिक्षा अधिकारियों को कार्ययोजना तैयार करने के निर्देश दिए। परिषदीय विद्यालयों में पहला पीरियड रेमेडियल क्लास का होगा। इसमें जिन छात्रों की क्षमता कम है, उन पर विशेष ध्यान देकर पठन पाठन का स्तर सुधारा जाएगा। वहीं रीडिंग स्किल सुधारने और शारीरिक विकास के लिए लाइब्रेरी व स्पोर्ट्स का भी एक एक पीरियड रखने पर दोस्तों जोर दिया गया है। और ये सबसे बड़ी बात तो दोस्तों ये है कि इस लॉकडाउन पीरियड में ऑनलाइन एजुकेशन के माध्यम से और तमाम मंचों के माध्यम से शिक्षक सक्रिय होकर के अपने बच्चों को जोड़े हैं, उन्हें शिक्षा से जोड़े हैं, ये ज्योति प्रज्वलित बनाए हैं, ये अखंड ज्योति दोस्तों चल रही है, शिक्षा की रोशनी घर घर पहुंच रही है। ऐसे जो अच्छे शिक्षक हैं जिनका पढ़ाने का तरीका अलग और रोचक है, उनका व्यापक स्तर पर प्रचार प्रसार करने पर भी जोर दिया गया है। उनकी कहानी को हर घर तक पहुंचाने पर बल दिया गया ताकि जो बाकी शिक्षक भी हैं उनसे प्रेरित हो सकें। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, चैनल पे कमेंट करना। लेकिन अगर आप डीसी ट्रेनिंग प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश के इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.